नमस्कार, आप देख रहे हैं Desh Rojana. मैं हूं बेनजीर हाशमी। बुलेटिन में शुरुआत करेंगे पहले खास सुर्खियों के साथ, फिर बात करेंगे हरियाणा की बड़ी खबरों की। जम्मू कश्मीर में सुरक्षा बलों ने 36 घंटे में किए तीन एनकाउंटर, अनंतनाग में दो आतंकी ढेर तो वहीं श्रीनगर में चार जवान घायल, बांदीपोरा में भी मुठभेड़ जारी। बॉलीवुड अभिनेता सलमान खान के घर पर फायरिंग करवाने के मामले में आरोपी अनमोल बिश्नोई को अमेरिका से लाने की प्रक्रिया हुई शुरू। बता दें, सलमान के घर 14 अप्रैल को बाइक सवार दो लोगों ने की थी फायरिंग। गैंगस्टर लॉरेंस बिश्नोई का भाई है अनमोल। फैशन डिजाइनर रोहित बल का हार्ट अटैक से हुआ निधन, तिरसठ की उम्र में ली आखिरी सांस, दिल से जुड़ी बीमारियों से लंबे समय से थे पीड़ित। दिल्ली एनसीआर में 70 प्रतिशत परिवार प्रदूषण से प्रभावित, प्रदूषण को लेकर किया गया सर्वे में चौंकाने वाले आंकड़े आए सामने। आज झारखंड के कई हिस्सों में भूकंप के तेज झटके किए गए महसूस, जिसकी रिएक्टर स्केल की तीव्रता चार दशमलव तीन मापी गई। बात करें सोने चांदी के भाव की तो इस हफ्ते चार सौ दस रुपये महंगा हुआ सोना अठहत्तर हजार पंद्रह बिक रहा, तो वहीं चांदी दो हजार दो सौ उनतीस रुपये सस्ती होकर तिरानवे हजार पाँच सौ एक रुपये किलो बिकी। अमेरिका ने 19 भारतीय कंपनियों पर रूस के डिफेंस से जुड़ा सामान उपलब्ध कराए जाने के आरोप में लगाए प्रतिबंध, इस पर भारत ने आज दी अपनी सफाई। ये थी दिन भर की ताज़ा सुर्खियां। अब बात करते हैं हरियाणा की खास खबरों की। हरियाणा के पूर्व श्रम राज्य मंत्री अनूप धानक के छोटे भाई सतीश धानक को एक महिला ने हनी ट्रैप में फंसा लिया। दरअसल महिला ने उन्हें रेप केस में फंसाने की धमकी देकर 9 लाख रुपए मांगे। महिला इस केस में सतीश धानक से पहले तेरह दशमलव पाँच लाख रुपए ऐंठ चुकी है। बार बार पैसों की मांग और ब्लैकमेलिंग से तंग आकर हनी ट्रैप में फंसे पूर्व मंत्री के भाई ने पुलिस में शिकायत दर्ज कराई। पुलिस ने इस मामले में तीन लोगों के खिलाफ केस दर्ज कर एक महिला को दो लाख तीस हजार रुपए लेते हुए रंगे हाथों गिरफ्तार किया। हरियाणा में कांग्रेस की हार के बाद महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव के स्टार प्रचारकों की सूची में पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा व उनके सांसद बेटे दीपेंद्र हुड्डा का नाम नहीं है। दरअसल आपको बता दें कि जबकि वरिष्ठ नेता रणदीप सुरजेवाला को जगह मिली है, वहीं स्टार प्रचारकों की सूची में हस्ताक्षर सांसद कुमारी शैलजा। आमतौर पर कांग्रेस मुख्यालय की ओर से जारी होने वाले पत्रों में संगठन महासचिव के हस्ताक्षर पाए जाते हैं, लेकिन इस बार हस्ताक्षर कुमारी शैलजा के हैं। उन्होंने बतौर महासचिव स्टार प्रचारकों की सूची जारी की है। इससे माना जा रहा है कि आने वाले समय में शैलजा का कद बढ़ने जा रहा है। उधर हरियाणा में हार के बावजूद अब तक कांग्रेस हरियाणा में विधायक दल के नेताओं का चुनाव नहीं कर सकी है। नए घटनाक्रम से कयास लगाए जा रहे हैं कि विधायक दल का नेता भी इस बार दूसरे गुट से हो सकता है।
हरियाणा में डीएपी की किल्लत, सिरसा में परेशान किसानों ने डबवाली रोड जाम किया। दरअसल सिरसा में डीएपी खाद की कमी से परेशान किसानों ने आज डबवाली रोड पर जाम लगाकर प्रदर्शन किया, जहां खाद की किल्लत से परेशान किसानों का गुस्सा फूट पड़ा, जिसके चलते सड़क पर लंबा जाम लग गया और यातायात ठप हो गया। बताते चले कि किसानों ने सरकार और प्रशासन के खिलाफ नारेबाजी की और तुरंत खाद की आपूर्ति बहाल करने की मांग की। वहीं प्रदर्शन के दौरान सिरसा के विधायक गोकुल सेतिया भी किसानों के समर्थन में पहुंचे और उनके साथ धरने पर बैठ गए। विधायक सेतिया ने किसानों की समस्या को गंभीर बताते हुए सरकार से तुरंत डीएपी खाद की मांग व्यवस्था करने की मांग की। उन्होंने कहा कि रबी की फसल के लिए डीएपी खाद बेहद आवश्यक है और इसकी कमी से किसानों की फसलें प्रभावित हो रही हैं। सेतिया ने चेतावनी दी कि अगर जल्द ही किसानों की समस्याओं का समाधान नहीं किया गया तो बड़ा आंदोलन भी किया जाएगा। हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग जल्द ही कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट HSSC CET के लिए अधिसूचना जारी कर सकता है। आपको बता दें कि इस परीक्षा के लिए अधिसूचना नवंबर की शुरुआत में आधिकारिक वेबसाइट पर जारी करने की उम्मीद है। साथ में ये भी बता दें कि आयोग परीक्षा दिसंबर में आयोजित कर सकता है, जिसकी अधिसूचना जारी होने के बाद उम्मीदवार आधिकारिक वेबसाइट पर जाकर आवेदन कर सकेंगे। बताते चले कि हरियाणा सरकार द्वारा आयोजित एक प्रतियोगी परीक्षा है जो ग्रुप सी और ग्रुप डी के लिए पदों पर भर्ती के लिए आवश्यक है। जानकारी के लिए हरियाणा सरकार ने ग्रुप सी और डी के पदों पर भर्ती के लिए सामान्य पात्रता परीक्षा सीईटी को अनिवार्य कर दिया है। इसके लिए दसवीं उम्मीदवार आवेदन कर सकते हैं। आवेदन करने वाले उम्मीदवारों की आयु 18 से 42 साल होनी चाहिए, जबकि आरक्षित वर्ग के उम्मीदवारों को अधिक आयु सीमा में छूट दी जाएगी। तो अभी तक के लिए इतना ही। कल फिर होगी मुलाकात कुछ खास खबरों के साथ। तब तक के लिए बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए Desh Rojana. नमस्कार।
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए देखते रहिए Desh Rojana का यूट्यूब चैनल। सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही Desh Rojana की खबरें सबसे पहले देखने के लिए प्रेस कीजिए बेल आइकन।